हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल लॉ स्टडी पर। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि इस चैनल की नई अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे और इस वीडियो को भी लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं।
आज की इस वीडियो में हम विवाह विच्छेद के विभिन्न तरीकों के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसमें पत्नी अपने पति से विवाह विच्छेद कर सकती है। एक मुस्लिम पत्नी द्वारा पति से विवाह विच्छेद व इसके विभिन्न प्रकार। Divorce by a Muslim wife from her husband and its different types. मुस्लिम विधि के अंतर्गत यद्यपि तलाक के संबंध में पुरुष की शक्तियां अत्यंत व्यापक है, फिर भी सन उन्नीस सौ उनतालीस के मुस्लिम विवाह विच्छेद अधिनियम के पारित होने के पश्चात मुस्लिम स्त्रियों को भी विवाह विच्छेद के काफ़ी अधिकार मिल गए हैं। अब मुस्लिम स्त्रियां प्रथागत विधि के साथ साथ आधुनिक विधि के अंतर्गत अनेक आधारों पर अपने पति से विवाह विच्छेद कर सकती है। प्रथागत तलाक ट्रेडिशनल divorce, इसके अंतर्गत तलाक की निम्नांकित रीतियां आती हैं। इला, जिहर, लियन, खुला, मुबारत, तलाक तफवीज आदि। कोई भी मुस्लिम स्त्री अपने पति से उपरोक्त में से किसी भी आधार पर विवाह विच्छेद कर सकती है। न्यायिक विवाह विच्छेद, जैसा कि ऊपर कहा जा चुका है, मुस्लिम विवाह विच्छेद अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस के द्वारा मुस्लिम स्त्रियों को विवाह विच्छेद की विपुल शक्तियां प्रदान की गई हैं। इस अधिनियम की धारा दो में आधारों का उल्लेख किया गया है जिन पर केवल पत्नी द्वारा ही अपने पति को तलाक दिया जा सकता है। यह आधार निम्नलिखित है। एक, पति की अनुपस्थिति। यदि पति चार वर्ष से लापता है और उसके बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं है तो पत्नी इस आधार पर अपने पति से विवाह विच्छेद की डिक्री प्राप्त कर सकती है। ऐसी डिक्री छह माह बाद प्रभाव में आती है। यदि डिक्री पारित होने के छह माह के भीतर पति न्यायालय के समक्ष उपस्थित हो जाता है और अपने दाम्पत्य कर्तव्यों के निर्वहन की इच्छा व्यक्त करता है तो ऐसी डिक्री निरस्त की जा सकती है। वस्तुतः इसे पति की सिविल मृत्यु सिविल डेथ माना जाता है। हिंदू विधि में यह अवधि सात वर्ष की है। दो, पति का भरण पोषण करने में असफल रहना। पति का ये कर्तव्य है कि वह अपनी पत्नी का भरण पोषण करें। यदि पति निरंतर दो वर्षों से अपनी पत्नी का भरण पोषण करने में असफल रहता है तो पत्नी इस आधार पर पति के विरुद्ध विवाह विच्छेद की डिक्री प्राप्त कर सकती है।
गरीबी, बीमारी आदि बचाव का माध्यम नहीं हो सकता। लेकिन पत्नी निम्नांकित अवस्थाओं में भरण पोषण प्राप्त करने की हकदार नहीं होती है और यही कारण है कि इस आधार पर वह अपने पति के विरुद्ध विवाह विच्छेद की याचिका प्रस्तुत नहीं कर सकती। जब वह बिना किसी युक्तियुक्त कारण के पति से अलग रह रही हो, ए यूसुफ बनाम सोरम्मा, तथा जब वह अपने पति के प्रति वफादार एवं उसकी आज्ञाकारी नहीं हो, खदीजा बनाम अब्दुल्ला तथा फजल मोहम्मद बनाम उम्मातुर रहीम। तीन पति को कारावास। यदि पति को किसी आपराधिक मामले में सात वर्ष या इससे अधिक की अवधि के कारावास से दंडित किया जाता है तब पत्नी इस आधार पर पति के विरुद्ध विवाह विच्छेद की डिक्री प्राप्त कर सकती है, लेकिन ऐसे दंडादेश का अंतिम होना आवश्यक है। चार दाम्पत्य कर्तव्यों के निर्वहन में असफलता। यदि पति न्यूनतम तीन वर्ष तक बिना किसी उचित कारण के कर्तव्यों के निर्वहन में असफल रहता है तो पत्नी पति के विरुद्ध विवाह विच्छेद की याचिका प्रस्तुत कर सकती है। सैयद अहमद बनाम सुल्तान बीबी। मुस्लिम विधि में दाम्पत्य कर्तव्यों के निर्वहन में सामान्यतया निम्नांकित को सम्मिलित माना गया है। बच्चों की देखभाल करना, पत्नी को सम्मान देना, गृह कार्य में सहयोग करना आदि। पाँच पति की नपुंसकता। पति की नपुंसकता इम्पोटेंसी भी पत्नी के लिए विवाह विच्छेद का एक अच्छा आधार है। इस आधार पर निम्नांकित दशाओं में पत्नी पति के विरुद्ध विवाह विच्छेद की याचिका प्रस्तुत कर सकती है। जब पति विवाह के समय नपुंसक रहा हो, ये नपुंसकता निरंतर चली आ रही हो, नपुंसकता के कारण विवाह पूर्णावस्था को नहीं पहुंचा हो तथा विवाह के समय पत्नी को ऐसी नपुंसकता की जानकारी नहीं रही हो। यहाँ ये उल्लेखनीय है कि पति न्यायालय से ऐसे आदेश की अपेक्षा कर सकता है कि वह एक वर्ष की अवधि के भीतर साबित कर देगा कि वह नपुंसक नहीं रह गया है, तब न्यायालय द्वारा ऐसा आदेश पारित किया जा सकेगा और ऐसा आदेश पारित करने के एक वर्ष के भीतर यदि पति यह साबित कर देता है कि वह नपुंसक नहीं रह गया है तो विवाह विच्छेद की डिक्री पारित नहीं की जाएगी। छह पति का पागलपन। यदि पति दो वर्ष से पागल है या कुष्ठ रोग या रतिज रोग से पीड़ित है तो पत्नी विवाह विच्छेद की डिक्री प्राप्त करने की हकदार हो जाती है। स्वीय विधि संशोधन अधिनियम 2019 द्वारा कुष्ठ रोग के आधार को समाप्त कर दिया गया है। सात पत्नी द्वारा विवाह का निराकरण। जहां विवाह पत्नी की पंद्रह वर्ष की आयु से पूर्व अथवा यौवनागम से पूर्व हुआ हो, वहां अठारह वर्ष की आयु पूर्ण करने से पूर्व या यौवनागम पर वह विवाह की पुष्टि या उसका निराकरण कर सकती है।
यदि उसके द्वारा विवाह का निराकरण रेपुडिएशन किया जाता है तो विवाह का विघटन हो जाता है, लेकिन इसके लिए यह आवश्यक है कि विवाह पूर्णावस्था को नहीं पहुंचा हो। आठ पति की निर्दयता। पति की निर्दयता भी विवाह विच्छेद का एक अच्छा एवं महत्वपूर्ण आधार है। पत्नी निम्नांकित आधारों पर अपने पति के विरुद्ध विवाह विच्छेद की डिक्री प्राप्त कर सकती है। यदि पति पत्नी को शारीरिक कष्ट या यातना देता है, पति कुख्यात स्त्रियों की संगत करता है, पति पत्नी को अनैतिक जीवन व्यतीत करने के लिए विवश करता है, पति पत्नी की संपत्ति का अंतरण करता है या पत्नी को उसके उपयोग उपभोग करने से रोकता है, पति पत्नी को उसके धर्म पालन से रोकता है तथा पति एक से अधिक पत्नियां होने पर किसी के साथ सौतेला व्यवहार करता है। इन सभी कृत्यों को पत्नी के प्रति पति की निर्दयता माना गया है और पत्नी इनमें से किसी के भी आधार पर पति के विरुद्ध विवाह विच्छेद की डिक्री पाने की हकदार होती है। नूरजहां बीबी बनाम काजिम अली के मामले में पति द्वारा पत्नी पर पर पुरुष गमन के मिथ्या लांछन को निर्दयता माना गया है। बेगम जोहरा बनाम मोहम्मद इस्फाकुल मजीद के मामले में पति द्वारा पत्नी को गालियां देने तथा उसके लिए अपमानजनक शब्दों का प्रयोग करने को निर्दयता माना गया। केपी बाई सिद्दीकी बनाम अमीना के मामले में पत्नी का उसकी इच्छा के विरुद्ध गर्भपात कराने हेतु उसे दवाई देने को निर्दयता माना गया। सिराज मोहम्मद खां बनाम हफीजुन्निसा यासिन खां के मामले में पत्नी को अनैतिक जीवन बिताने हेतु विवश करने या पति के नपुंसक होने को निर्दयता माना गया है। निर्दयता के और भी अनेक मामले हैं। निर्दयता की एकरूप परिभाषा दिया जाना कठिन है। ये प्रत्येक मामले की परिस्थितियों पर निर्भर करता है। विवाह विच्छेद के परिणाम। यहाँ विवाह विच्छेद के परिणामों का संक्षेप में उल्लेख करना समीचीन होगा। विवाह विच्छेद के मुख्यतः निम्नांकित परिणाम होते हैं। पक्षकार दूसरा विवाह करने के हकदार हो जाते हैं। महर की राशि देय हो जाती है। पारस्परिक उत्तराधिकार का अधिकार समाप्त हो जाता है। संभोग अवैध हो जाता है। तलाकशुदा पत्नी से पूर्व पति द्वारा तब तक पुनर्विवाह रीमैरिज नहीं किया जा सकता जब तक कि ऐसी पत्नी किसी अन्य पुरुष से विवाह कर उससे तलाक न ले लें। रशीद अहमद बनाम अनीसा खातून। पत्नी इद्दत की अवधि तक भरण पोषण पाने की हकदार हो जाती है।
तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि इस चैनल की सभी अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। लॉ स्टडी।